वारारसी में प्रधान मंत्री मोधी और सीम योगी ने आधी रात में किया आविकास कारियों का निरच्छन नमस्कार मैं हूँ सिवं कुसवाहा और आप देख रहे हैं दाखबरदार नियोज सौंबार रात बारा बज़े के बाद में रिच्छन के दोरां प्यम मोधी के साथ उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आधित नाथ भी थे प्यम मोधी को इस थानी लोगों के साथ बात चीत करते दिखा गया इसके साथ ही प्यम मोधी ने सौंबार को उत्तर प्रदेश के वाराड़सी में बीजेपी के मुख्य मंत्रियों और उप मुख्य मंत्रियों के साथ बैठक की प्रधान मंत्री नरंद्र मोदी ने वारारसी में प्रमुख विकास कार्यों का निरिच्छन किया और कहा कि सरकार का प्रयास है कि इस पवित्र सहर के लिए सर्वोत्तम संभाव बुनियाद धांचा बने पीयम मोदी ने मंगलवार राट ट्विट किया कासी में प्रमुक्विकास कार्यों का निरिछण किया इस पवित्र सहर के लिए हमारा प्रयास है कि सरवोत्तम संभवुनिया दिधाचाब बने सोंबार रात 12 बज़े के बार ने रिच्छन के दोरान पीयम मोधी के साथ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंतरी योगी आधित नाथ भी थे पीयम मोधी को इस्थानी लोगों के साथ बाचित करते देखा गया इसके साथ ही पीम मोदी ने सोंबार को वारारसी में ही बीजेपी के मुख्मंत्रियों और उप मुख्मंत्रियों के साथ बैठक की आपको बता दे पीम मोदी ने ट्वीट किया अभी अभी कासी में बीजेपी के मुख मंत्रियों और उप मुख मंत्रियों के साथ एक बैठक खत्म होई है बैठक में सामिल हुए असम की मुख मंतरी हिमंत बिश्वा सर्मा ने बताया है कि बैठक सोंबार की देर रात तक 6 गंटे तक चली सर्मा ने ट्वीट की आज 6 गंटे लंबे गहन और गहन विचार विमर्स के दोरान एक बेहतर भारत के लिए अपने ग्यान और द्रिश्टी से हमें परचित कराने के लिए धन्यवार नरिंद मोदी जी आपको बता दे पीम मोदी फिलहाल अपने सांसदी छे तरवारारसी के दो दिफसी दोरे पर हैं जहां उन्होंने सोंबार को लगभग 340 करोड रुपे की लागस से नो निर्मित कासिव शुनात धाम के फेज एक कउद घाटन किया वही मंगलवार को दो पहर करीब 3.30 बजे पीम मोदी स्वरवेद महामंदिर में सद्गुरू सदा फल्देव बिहंगम योग संस्थान की अंधानवी जैंत्री समारों में सामिल होंगे रानमंत्री बिहार और नागालेंड के डिप्टिव सीयम के साथ असम, अमड़ांचल प्रदेश, गोवा, गुजरात, हरियाडा, हिमांचल प्रदेश, करनाटक, मद्ध प्रदेश, मडिपूर, त्रिपुरा, उत्तर प्रदेश और उत्तरा खंट के मुखमतियों के एक सम् सित्राजियों के मुख्य मंत्रियों का 15 दिसंबर को अयोध्या आने का कारक्रम है, अधिक जानकारी के लिए देखते रहे ये दा खबरदानियों, तब तक के लिए धन्यवाद, झाल